Hello friends, welcome to the channel Chalo learn karte hai और मेरा नाम है Manisha. तो फ्रेंड्स, आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ मेरा video पसंद आए तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल बटन ज़रूर प्रेस करें। तो आज हम पढ़ेंगे कर्ता और क्रिया दोनों के बारे में। संस्कृत में कर्ता को इंग्लिश में Subject भी कहते हैं। अगर कोई पर्सन किसी काम को करता है तो वह पर्सन कर्ता कहलाता है। इसमें हम वैसे ही लिखेंगे एक वचन, द्विवचन, बहुवचन और प्रथम पुरुष, मध्यम पुरुष, उत्तम पुरुष। ठीक है, इस तरह से लिखना है। प्रथम पुरुष में आ जाएगा सह, तौ, ते। सह मीन्स वह, तौ मीन्स वे दोनों, ते मीन्स वे लोग। ठीक है, मैंने बताया है पिछली video में। और मध्यम पुरुष में त्वम, युवाम, यूयम। ठीक है, म में जैसे हलंत लगाया वैसे ही आपको युवाम म में और यूयम में भी हलंत लगा देना है। ठीक है, मेरा ऐसा है कि हिंदी फॉन्ट में हो नहीं पा रहा था युवाम और यूयम में, इसलिए मैंने बता दिया। उसी तरह उत्तम पुरुष में आ जाएगा अहम, आवाम, वयम। इसी तरह आवाम में भी म में हलंत लग जाएगा जैसा कि त्वम में लगा हुआ है। ठीक है, और वयम में भी म में हलंत लग जाएगा। तो हलंत का ज़रूर ख्याल रखिएगा। और मैंने आपको बता दिया है। ठीक है, सॉरी मैं लग नहीं पाया। ओके, और अब आगे बढ़ते हैं। क्रिया, क्रिया जिसे इंग्लिश में verb कहते हैं। ठीक है, एक्शन वर्ड एक्स, ठीक है, इसे क्रिया कहते हैं। तो क्रिया में आपको फिर से वैसे ही एक वचन, द्विवचन, बहुवचन इस तरह से लिख देना है। ठीक है, और फिर प्रथम पुरुष, मध्यम पुरुष और उत्तम पुरुष ये लिख देना है। ठीक है, मैंने शॉर्टकट में प्रथम पुरुष ऐसे करके दिया है। उसमें ती, तह, अंति इस तरह से पढ़ेंगे। मैं आपको आगे बताऊंगी कैसे वो क्रिया के साथ जोड़कर इसे बनाया जाता है। तो प्रथम पुरुष में ती, तह, अंति, स के साथ ती लगेगा, तौ के साथ तह, ठीक है, ते के साथ अंति। उसी तरह मध्यम पुरुष में सी, थह, थ। ठीक है, यहाँ जब विसर्ग आता है, जो दो बिंदु इसे विसर्ग कहते हैं। ठीक है, तो थ ह पढ़ते हैं लास्ट में, तो आप इस पर ज़रूर ध्यान दीजिएगा। और उत्तम पुरुष में आमी, आवह, क्योंकि यहाँ विसर्ग लगा है, बिंदु है दो, तो आवह, आमह इस तरह से पढ़ना है। ठीक है, ती, तह, अंति, सी, थ, थ, आमी, आवह, आमह, इस तरह से संस्कृत में विसर्ग को ध्यान में रखते हुए पढ़ा जाता है। ओके, और इस पर मैंने पहला video बनाया हुआ है, ठीक है, वचन पे, लिंग पे, तो आप उस पर ज़रूर ध्यान दीजिएगा, पुरुष पे, तो उस video को ज़रूर देख लीजिएगा। मैं लिंक में डाल दूँगी, ऊपर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी डाल दूँगी और ऊपर आई बटन पे लिंक भी डाल दूँगी। अब जैसे मैंने आपको आगे बताया था कि क्रिया को मैं कैसे बताऊंगी, देखिए जैसे ती, ता, अंति, यहाँ पठ में हलंत लगेगा, ध्यान दीजिएगा, ठ में यहाँ हलंत लगेगा, जैसे मैंने बताया था हलंत कैसे लगाते हैं। उसी तरह फिर एक वचन, द्विवचन, बहुवचन, प्रथम पुरुष, मध्यम पुरुष, उत्तम पुरुष। अब उसमें ती, तह, अंति था ना, यहाँ पर पठती, पठतः, पठंती हो जाएगा। बस पठ जोड़ करके ती, तह, अंति, पठंती इस तरह से कर देना हमें। ठीक है, पठती, पठतः, पठंती, फिर पठसी, पठथः, पठत, ठीक है, और ये त्वम युवाम यूयम के साथ आएगा। देखिएगा मध्यम पुरुष में त्वम युयाम यूयम था ना, तो उसी तरह मध्यम पुरुष में यहाँ क्रिया में पठ धातु में पठसी पठता पठत हो जाएगा। ओके, अब उत्तम पुरुष की बात करें तो इसमें आ जाएगा आपको पठामी पठावह पठामह। ठीक है, ये अहम आवाम वयम जो हमने पहले पढ़ा था कर्ता में, अहम आवाम वयम, ध्यान दीजिएगा मैं आपको आगे बताऊंगी, दोनों को लेकर के मैं बताऊंगी, ठीक है, तो अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो उसी तरह अहम आवाम वयम के साथ क्या लगेगा, अहम के साथ पठामी, आवाम के साथ पठावह और वयम के साथ पठामह। ठीक है, अहम मीन्स मैं होता है, आवाम मीन्स हम दोनों और वयम मीन्स हम लोग। ठीक है, उसी तरह क्रिया भी हम जोड़ते जाएंगे, मैं आपको आगे बता रही हूँ इसके बारे में। यहाँ पठ धातु है, उसी तरह हंस धातु से भी कर सकते हैं, हंसती हंसता हसंती, इस तरह से। अब देखिए यहाँ मैंने कर्ता का ले लिया है, एक वचन द्विवचन बहुवचन, और उसी तरह प्रथम पुरुष मध्यम पुरुष उत्तम पुरुष। ये हो गया आपका सह तौ ते प्रथम पुरुष में, मध्यम पुरुष में त्वम युवाम यूयम और उत्तम पुरुष में अहम आवाम वयम। ध्यान रखिएगा हलंत आपको लगाना है, जैसे त्वम के म में हलंत लगा है वैसे युवाम यूयम में भी हलंत लगाना है म में, और अहम आवाम वयम में भी हलंत लगाना है। ठीक है, हिंदी फॉन्ट कुछ ऐसा था कि इसमें लग नहीं पाया है। ओके, इसका ज़रूर ख्याल रखिएगा। अब देखिए मैंने इधर क्रिया भी आपको साथ में मैं बता रही हूँ, क्रिया भी है एक वचन द्विवचन बहुवचन, उसी तरह आपको लिख देना है। फिर पठती पठता पठंती। ठीक है, अब देखिए कर्ता में स है तो स के साथ क्या लग जाएगा, पठती, स पठती। प्रथम पुरुष एक वचन कर्ता का स है तो क्रिया भी प्रथम पुरुष एक वचन में ही जाएगा। जैसे वह पढ़ता है तो सह कर्ता से लिया मैंने सह और फिर पठती। ओके, अब उसी तरह तौ, कर्ता में ध्यान दीजिएगा, तौ मीन्स क्या होता है, वे दोनों, तो क्रिया में भी द्विवचन का प्रथम पुरुष का द्विवचन पठतः, वे दोनों पढ़ते हैं तो तौ पठतः। इसी तरह वे लोग पढ़ते हैं, ते मीन्स वे लोग होता है, कर्ता पे ध्यान दीजिएगा, ते मीन्स वे लोग होता है तो ते पठंती। ठीक है, अब उसी तरह मध्यम पुरुष में त्वम है तो मध्यम पुरुष एक वचन एक वचन में पठसी हो जाएगा, यानी कि त्वम पठसी, तुम पढ़ते हो। इसी तरह तुम दोनों पढ़ते हो का युवाम पठथः, तुम दोनों पढ़ते हो। आपको ये याद रखना है कि कर्ता में जो भी पुरुष और वचन लगे सेम वही क्रिया में भी पुरुष और वचन होगा। ठीक है, ये याद रखना है। तुम लोग पढ़ते हो यूयम पठथ। ठीक है, इस तरह से मैं पढ़ता हूँ तो अहम पठामी, हम दोनों पढ़ते हैं तो आवाम पठावह, और हम लोग पढ़ते हैं तो वयम पठामः। ठीक है, इसी तरह आपको हंस का धातु भी चलेगा, हंसती हंसता, ऐसे इस तरह से करके, तो आप पेज में लिख ले फिर अच्छे से समझ में आएगा आपको।
युवाम और युवम में यहाँ हलंत नहीं लग पाया है तो आप ज़रूर हलंत लगा लें, ये मैं बार बार बोल रही हूँ, ठीक है, गलत नहीं करना है। ओके, तो इस तरह से आप अच्छे से याद कर लें। ये जो मैंने ती तह अंति बताया ये आपको लट लकार में आता है, जिसको हम इंग्लिश में प्रेजेंट टेंस कहते हैं, सेम वो आपको संस्कृत में लट लकार में आ जाता है, ठीक है। तो आप इसे अच्छे से याद रखिए, समझिए इसको, और दोनों को कर्ता क्रिया दोनों को एक साथ लिख करके आप समझिए, आपको अच्छे से सब समझ में आ जाएगा। और मैंने पूरी कोशिश की है समझाने की भी। ओके, video मेरा पसंद आएगा तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करिएगा, जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। मैंने मैथ पर भी क्लास 6 और 7 दोनों का video बनाया है, हो सके तो आप ज़रूर चेक करिएगा, ठीक है, playlist में। ओके, फिर thank you. Description box में क्लास 6 का मैथ का डाला हुआ है, आप चेक कर लीजिएगा। और छोटे बच्चों के लिए भी मैं video बनाती हूँ कि पेरेंट्स बच्चों को कैसे समझाएं, उसका भी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाला हुआ है, तो उसे आप ज़रूर चेक कर लीजिएगा, हो सकता है वो आपके छोटे भाई बहनों के काम आए। ओके, फिर thank you, thanks for watching.